पिछले मार्च से खाली पड़ा ओबीसी पिछड़ा वर्ग मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष का पद अब भर गया है। नई जिम्मेदारी में है पूर्व मंत्री नारायण सिंह कुशवाहा जी। उनसे चर्चा करते हैं। सर, नई जिम्मेदारी को कैसे देखते हैं?
पार्टी में काम करते रहे हैं जो है, किसी ना किसी प्लेटफार्म पर तो ऐसी कोई नई ज़िम्मेदारी नहीं है। हाँ ये है, ये ज़रूर है कि पूरा मध्य प्रदेश का ओबीसी का दायित्व तो भारतीय जनता पार्टी ने दिया है। वैसे मध्य प्रदेश के अधिकांश ज़िलों में मेरे दौरे कार्यक्रम पहले रहे हैं, सभी ज़िलों में लोग परिचित हैं, तो कहीं ऐसी दिक्कत नहीं है कि काम करने में कहीं कोई दिक्कत आएगी। पार्टी के लिए पार्टी का काम पूरी मुस्तैदी से करेंगे।
शिवराज जी से मुलाकात हुई आपकी, क्या कहा?
नहीं, मैं तो एक जनरली मुलाकात जो है ये पद से नवाजा है तो उन्हें धन्यवाद देने के लिए मुलाकात हुई जो है। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि काम करो अच्छे डट के तेज़ी से, क्योंकि दो हज़ार तेईस के चुनाव भी नज़दीक हैं तो लग के काम करना है और मेरा काम चालू हो जाएगा। कार्यालय की जो औपचारिकता उसे हम चालू कर रहे हैं और कल से ही काम करना चालू कर देंगे।
बीजेपी के संगठन महामंत्री जो हैं हितानंद जी, उनसे भी आपकी बात हुई, तो उन्होंने क्या आगे की रूपरेखा बताई, कैसे काम करना है?
नहीं, ये चर्चाएँ अभी नहीं हुई हैं। रूपरेखाएँ देखो मालूम है पार्टी के पार्टी के सारे जितने भी मोर्चा हैं, प्रकोष्ठ हैं या मुख्य पार्टी के सारे के काम मालूम है कि पार्टी ने, केंद्र सरकार ने, मध्य प्रदेश की सरकार ने जो योजनाओं के माध्यम से समाज को लाभ देने का काम किया है, उनको जन जन तक ओबीसी समाज में पहुंचाना, जनरल में सभी के लिए पहुंचाना, ये काम हम लोगों का है। और पार्टी की उपलब्धियां ये बताने के लिए हम काम करेंगे।
कैसा मानते हैं कि 27 फीसदी ओबीसी आरक्षण की जब बात मध्य प्रदेश में हो रही हो, जब ओबीसी का एक फैक्टर ही चल रहा हो कि कम से कम मध्य प्रदेश में 48 से बावन फीसदी आबादी ओबीसी की है, ऐसे में नारायण सिंह कुशवाहा की जिम्मेदारी, जो तीन बार विधायक रहे हों, फिर मंत्री भी रहे हों शिवराज सरकार में, और उसके बाद अब संगठन का दायित्व और वो भी पिछड़ा वर्ग।
क्या इसके लिए पिछड़ा वर्ग आयोग का भी गठन है, वो भी अपना काम कर रहा है। जो हम लोगों का काम जो है और आरक्षण के लिए तो सबको विदित है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार मुस्तैदी से ये आरक्षण दिलाने के काम को लगी हुई है। कहीं ना कहीं कांग्रेस के समय में इसमें जो कुछ जो कमियाँ रही हैं, कांग्रेस ने ये काम नहीं करवा पाई जो है। तो भारतीय जनता पार्टी के तो हमारे सभी वरिष्ठ नेता मोदी जी से लेकर के सारे लोग लगे हैं कि ओबीसी को ये आरक्षण सत्ताईस प्रतिशत का लाभ मिले।
अब क्या कहाँ जाएँगे, दौरे करेंगे आप, कैसे ओबीसी वर्ग में पार्टी की, संगठन की, सरकार की बात रखेंगे और कैसे पहुँचेंगे? उसके बीच कम से कम जैसे जिला स्तर पे हुआ या तहसील स्तर पे
जिला स्तर पर भी पहुँचेंगे और जहाँ तहसील स्तर पर आवश्यकता होगी वहाँ भी हम पहुँचेंगे।
कब से दौरे पे निकलेंगे?
दौरे तो मेरे जल्दी चालू हो जाएँगे, लगभग एक तारीख से ही समझे जो।
ऐसा तो नहीं है कि अभी नगरीय निकाय चुनाव में ग्वालियर का बेल्ट जो है वो कांग्रेस भारी पड़ी और सबसे बड़ी बात है ग्वालियर में भी, और ग्वालियर में जितनी सीटें उनमें ओबीसी का प्रभाव ज़्यादा है, तो नारायण सिंह कुशवाहा की फिर पार्टी को याद आ गई।
नहीं नहीं, हम ग्वालियर तक सीमित नहीं हैं, हम मध्य प्रदेश के नेता हैं, हम राष्ट्र के नेता हैं। मैं अपने अखिल भारतीय कुशवाहा महापूरा कुशवाहा साख से राष्ट्रीय अध्यक्ष रहा, महामंत्री रहा, तो पूरे मैं ये समझता हूँ कि काफ़ी प्रदेशों में मेरे दौरे रहे, बैठकें रहीं, काफ़ी कुछ काम किए हैं जो है।
राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे चुके
ये नहीं है कि ग्वालियर में ये एरिया
लेकिन ग्वालियर बेल्ट को मजबूती के लिए हो
नहीं, ग्वालियर बेल्ट में, ग्वालियर बेल्ट में हमारे जो है वरिष्ठ नेता हैं, केंद्रीय नेतृत्व के लोग भी ग्वालियर में हैं, माननीय नरेंद्र सिंह जी तोमर हैं, माननीय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी महाराज साहब हैं, और भी वरिष्ठ नेतृत्व है ग्वालियर में। सबका सहयोग पार्टी के लिए, सबका काम पार्टी के लिए रहा है और आज भी लगे हैं वो।
तो अब ये माना जाएगा कि नारायण सिंह कुशवाहा जी जनता के बीच जाएँगे और ओबीसी वर्ग के बीच जाकर सरकार की उपलब्धियाँ, संगठन की बात रखेंगे।
हम जनता के बीच में हमेशा से जाते रहे हैं, हम जनता के बीच में जाने से कभी नहीं कतराए हैं। पर पर ये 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 है पिछड़ा वर्ग मोर्चा।
पिछड़ा मोर्चा
पिछड़ा वर्ग मोर्चा ये भारतीय जनता पार्टी का एक अंग है। किसान मोर्चा भी है, महिला मोर्चा भी है, ये भारतीय जनता पार्टी के ही सारे अंग हैं। और भारत हाँ बिल्कुल बड़ी जिम्मेदारी है।
बड़ी ज़िम्मेदारी है।
पूरे मध्य प्रदेश में बावन प्रतिशत आबादी पिछड़े वर्ग की है, तो इसके तहत हम ये पूरी मेहनत के साथ ये प्रयास करेंगे जो है कि पार्टी के हित में लोगों को वो सारी चीज़ें भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, केंद्र के द्वारा, राज्य के द्वारा की जा रही हैं, की की गई हैं, उसकी जानकारी लेकर के जाएंगे और मजबूत करेंगे।
अभी तक जैसे लग रहा था कि नारायण सिंह कुशवाहा थोड़ा पार्टी से इतर हैं या उपेक्षित हैं, तो आप संतुष्ट हैं?
नहीं नहीं, ये किसको लगा मेरे ये समझ में नहीं आता। अभी उपचुनाव जब हुए थे जो है, अभी उपचुनाव हुए थे अट्ठाईस सीटों पर, जब मैं पूरे सब जगह मेरे दौरे रहे, अधिकांश जगह।
तो पार्टी ने जो ज़िम्मेदारी उससे संतुष्ट है नारायण सिंह।
बिल्कुल संतुष्ट हैं, पार्टी के कार्यकर्ता हैं हम जो है। कोई भी ज़िम्मेदारी पार्टी देती है समय समय पर सभी कार्यकर्ताओं को देती है। एक कार्यकर्ताओं पर आधारित भारतीय जनता पार्टी है।
चलिए, तो ये थे नारायण सिंह कुशवाहा, पिछड़ा वर्ग मोर्चा के अध्यक्ष अभी बने हैं प्रदेश के, और वो कह रहे हैं कि हम जाएंगे, जनता के बीच जाएंगे, ओबीसी वर्ग के बीच जाएंगे, सरकार की उपलब्धियां लेकर जाएंगे, तो संगठन की बात लेकर जाएंगे। जो पार्टी जिम्मेदारी देगी वो हम निभाएंगे और वो जनता के बीच जाएंगे। वीडियो जर्नलिस्ट रवि यादव के साथ महेंद्र विश्वकर्मा, DNN news, Bhopal.